हेलो फ्रेंड्स माइने मीद हीमन जेल आज मैं आपको बताने वाला हूँ एक शेर के बारे में जो आगे जाके मल्टी बेगर बन सकता है और वो है अदित्य बिर्ला केपिटल मैं इसके बारे में बता दूँ उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी अदित्य बिर्ला केपिटल लिमिटेटिक के नाम से जानी जा रही है यह मैं क्यों बोल रहा हूं कि काफी एक्सपर्स भी बोल रहे हैं कि यह आगे जाके मल्टी बेगर बन सकती है अगर आपको लेना है शौट टम के लिए 230 से 2820 का टार्गेट बता रहे है कोई अग की कारोबार है, वह काफी स्ट्रॉइं है और काफी अच्छे हैं, यह NBFC में है, जो गोल लोन, और रस्जिंग लोन, थे सारे लोन यह कंपनी देती हैं और लृभ इंशओरैंस में भी यह कंपणी हैов और लाइफ इंशॏरैंस में भी हैं अदित्य बिर्ला लाइफ इंशर इस कंपनी और काफी बड़े अच्छे अच्छे इनके काम है और असेट मैनेजमेंट के भी काम है और काफी अच्छे कंपनी है इसका है तो मेरे हिसाब से इसे अभी लेके भूल जाने के हिसाब से ये अच्छा स्टोक है अभी इसकी लिश्टिंग हुई थी तो इसका हाई था 260, 255 के करीब इसका हाई था और लो 173 और अभी है 187 तो ये एक अच्छा मौका है लेके रखने के लिए जितना कॉंटिटी ले सकते हैं अब लेके थोड़ा रख दीजे 500 से 1000 शेर इतने लेके रख दीजे तो आपको लॉंग टब में अच्छा खासा पैसा मिल सकता है और ये जब से डी मर्जर हुआ है तब से थोड़ा नीचे ही है अगर जैसे भी जैसे जैसे इनके कौटरली रिजल्स आने चालू हो जाएंगे वैसे फिर इसमें ज़्यादा मुवमेंट अपको देखने को मिलेगा और वो लगबग अपसाइड ही होगा फिके ये लुक्सान वाली कंपनी तो नहीं है पॉफिट वाली कंपनी है दो तिन लोगों की राई भी मैं आपको बता देता हूँ दो तिन एक्सपोर्ट में इस पर डाला है नीचे उनकी भी राए बाई करने की है इस शेर के मेरे इसाब से तो अच्छी कंपनी है मैंने खुदने 500 शेर लेके रखे हैं और आप भी मेरे इसाब से ले सकते हैं पर आप अपने पानेशल एडवाईजर से एक बार कंसर्ट कर लिजिए फिर आप इस कंपनी को खरी दिए लेकिन मेरा मानना है कि अच्छी कंपनी है इसका अभी यहाँ पे कोई रिपोर्ट नहीं है इसका बुक वेल्यू मैं आपको मार्केट वेल्यू दिखा देता हूँ मार्केट कैपिटल 41,000 का है बुक वेल्यू 43,000 की है 43.24 रुपीज की है इंडस्ट्री पी इसकी 46 है प्राइस टु बुक है 4.33 फेस वेल्यू है 10 यह आगे जाके और डी मर्जर भी हो सकती इस कमपनी में से और दो तिन कमपनी निकल के आ सकती है जो आगे जाके फाइदे वाली बात ही है इंशुरेंस बिजनस ही अपना अलग कर सकते हैं आउजिंग लोन जो है तो उसमें काफी अच्छा फाइदा होगा मेरे इसाब से तो आप ले सकते हो मैं यह मने अपनी राय बताई है लेकिन आप अपने एडवाइजर से एक बार कंसर्ण कर लीजिए बस इतने ही आज बताना था नेक्स वीडियो में हम एक और अच्छी कंपनी लेके आएंगे आपके लिए मल्टी बैगर जैसे थैंक यू